हमें छोटी किताबे पढ़ने की इच्छा होती है जो कि एक सिटिंग में ही खतम हो जाए इस बात को ध्यान में रखते हुए ही आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे मैं आपको पांच ऐसी किताबों के बारे में बताऊंगा जिनका पेज काउंट हंड़ से भी कम है मैं जो यहाँ पे पांच किताबे बताऊंगा उनमें से चार बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छी है लेकिन लास्ट वाली मैं बिगिनर्स को बिल्कुल भी सजिस्ट नहीं करूंगा अब जादा देर ना करते हुए चलिए आपको मैं किताबों के बारे में बताता हूँ पहली बुक है रस्किन बॉन के लिख हुई एंग्री रिवर अब रस्किन बॉन का राइटिंग स्टाइल बहुत ही अच्छा है जब आप एक बार उनके स्टोरीज को पढ़ना स्टार्ट कर देंगे तो छोड़ना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है अब ये जो बुक है ये एक नुवेला है शौर्ट स्टोरीज और नुवेल के बीच में जो आता है उनको ही आप नुवेला कह सकते है ये एक थोड़ा से और टाइप के एक्स्प्रिनेशन है बढ़ हाँ मैंने थोड़ा सा कोशिश किया इसके एक्स्प्रिनेशन को देने की मैंने Angry River के उपर एक dedicated वीडियो बना हुआ है जिसको आप देख सकते मेरे चैनल पे हाला कि मैं डिस्क्रिप्शन पे और आई बटन पे लिंक दे दूँगा इस किता में सीता नाम के एक लर्खी के बारे में बताया गया जो कि अपने grandparents के साथ एक छोटे से island में रहती है वहाँ पे अचानक से एक दिन बान आ जाता है और सीता का घर पूरा तैसनास हो जाता है फिर स्टोरी आगे बढ़ती है और आपको ये किताब खरीदना परेगा स्टोरी को जानने के लिए इस बुक का MRPA 95 रुपीज और ये रुपा पब्लिशर्स के द्वारा पब्लिश की गई है अब नेक्स्ट बुक इस किताब के अंदर साथ स्पिरिचुल लॉस के बारे में बताया गया है मैं अगर इसको कॉंप्यार करके दिखाओ तो ये दोनों लगभक एक ही साइज का है लेकिन ये और भी ज्यादा चोटा है इसको साइज है ये तोर सा पॉकेट डाइवरी टाइप का है आप इस बुक को पॉकेट में लेकर भी घूम सकते है इसके तक का प्राइज है 199 रुपीज और टोटल पेज़ेस है 96 ये बुक पब्लिश ही गई है हे हाउस इंडिया के दोरा पेज़ेस के अगर मैं बात करूँ तो अच्छे पेज़ेस है नेक्ट बुक है हारो की मुराकामे के दोरा लिखी हुई बर्दे गल्द इसके ओपर फी मैंने एक डिडिकेटर वीडियो भी बना हुआ है इसका लिंक आपको डिस्क्रिशन पे और आई बटन पे मिल जाएगा यहाँ पे एक लड़की के वारे में बोला गया है जिसका बर्द है लेकिन कुछ साक्रप्स्टैंसिस के बज़े से वो अपने बर्दे को सलिबरेट करने में उतना ज़्यादा उटसाइट नहीं है बहुत एक लाइट स्टोरी है और आपको इसको पढ़के इंजॉय करना परेगा नेक्स किताब मेरे पास फिजिकली अवेलेबल नहीं है क्योंकि यह मैंने किंडल पर पढ़ा था और उसका नाम है Who Moved My Cheese Who Moved My Cheese एक मेटाफोरिकल टाइप की स्टोरी है जहांपे हमें बतायागा है कि चेंजिस को एडप्ट करना कितना ज़ादा इंपोर्टन है जो लोग चेंजिस को एडप्ट नहीं कर सकते वो जिवन में कभी आगे भी नहीं पर पाएंगे Who Moved My Cheese एक बहुत ही अच्छी बुक है और इसका भी डिव्यू मेरे चैनल पे अवेलेबल है नेक्स्ट बुक है The Metamorphosis अब The Metamorphosis का जो मेन लैंग्विज है मतलब फस्ट लैंग्विज है वो इंग्लिश नहीं है यह इंग्लिश में ट्रांसलेट की गई है फिर यह किताब थोड़ी सी डिफिकल्ट है इसलिए कभी भी मैं बिगिनर्स के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा अब यहां पर टोटल पेजेस है 66 The Metamorphosis की प्राइज है 75 रुपीज और यह इबुक में भी अबलेबल है आप इबुक से भी पर सकते हूं आप थोड़ा सा प्राइज आपको शायद कम परेगा और यह पब्लिश की गही मैफल प्रेस के द्वारा फ्राइन्स काफका का जीवन भी बहुत इंट्रेस्टिंग है और मैंने इसके उपर भी एक वीडियो बना हुए इस किताब के उपर भी आपको वीडियो मिल जाएगा मेरे चैनल पर और फ्राइन्स काफका के जीवन के उपर भी वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएगा उस वीडियो पे ही मैंने discuss क्या है क्या है काफ का इसक क्या है क्या है काफ का जो writing style है वो different है दूसरो से. इसलिए उनके writing style को ही एक नाम दियागा है जिसका नाम है कैफ कस क्या है अब आपको मैं उस वीडियो पे इस बारे में जादा जान करी मिल जाएगा आज के इस वीडियो भी इतना ही था आपको इन सभी किताबों के लिंक डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगे आप चाहे तो उन लिंक से खड़ी सेकते वो एक एफिलेर लिंक होगा इसलिए आप जब उन लिंक से खड़ी देंगे तो मुझे तो फायद होगा लेकिन आपको जो प्राइज है वो सेम ही पड़ेगा आपको अगर ये वीडियो पसंद आख तो ज़रू लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मैरे चैनल को बेल बटन को क्लिक कर दीजिए फिरा नेवले वीडियोस के नुटिसमस के लिए आपके साथ फिसमों लाइका तो कीशाइब कीजिए और एक वीडियो में टाथ तके लिए गुडबाई